नमस्कार आप देखरें नीज वर्ल इंडिया आपके साथ मैं हूँ काज़ो लारायन शुर्वात करें ये खबूर जो प्रदेश अद्देख्ष हैं दिये जाने वाले फॉर्म में अपना नाम लिखाएं ये वही नाम होना चाहिए जो मौजुदा बिजली बिलो पर आ रहा है जो प्रदेश अद्देख्ष हैं उनका जवाब देंगे और अगर उन्होंने अन्दाताओं को आतंगवादी कहा कौन नहीं जानता कि अन्दाता को आतंगवादी निका भारती जन्ता पार्टी के लोगों तो फिर आतंगवादी को अन्द क्यों खातें ये खाना छोड़ दें और कम से कम भारती जन्ता पार्टी के लोग ये बताएं किसी बात को कहने से पहले क्या उन्होंने अपने संकल पत्र में नहीं लिखा था कि दो हजार बाइस तक किसानों की आए दोगनी हो जाएगी अभी भी जब चुनाओं में जा रहे हैं बहुत सारे चीनी मिलों ने किसानों के गन्ने का भुकतान नहीं किया है पूरे उत्तपरेश में धान की लूट हुई पूरे उत्तपरेश में जिन किसानों की फसल का नुकसान हुआ चाए उलवरिस्टी से या किसी कारण या जानवर से अभी तक किसी को मौफ़ा नहीं दिया गया किसी की मदद नहीं की गई और आज महंगाई के कारण किसानों की कमाई आदी हो गई है तो ये इन सवालों का जवाब भाती जिनता पार्टी कब देगी लगातार सुजाव लिए गए थे और मैंने आप से कहा कि जिस समय भाती जिनता पार्टी का मैनिफेस्टो आएगा उसके बाद समाझवादी पार्टी का मैनिफेस्टो लाएंगे और बहुत सारे सुजाव हमें समय समय पर मिले हैं सुइचल मीडिया के माद़न सही मिले हैं हमारे सुबचिंतन के उन्होंने भी दिने हैं समाजवादी पार्टी को मिले हैं जिन्होंने दी हैं उनके सुझावों को रखा हैं और मैं फिर भी कहता हूं अगर कोई सुझाव देना चाहता है तो आज इतने प्लेटफॉर्म से समाजवादी पार्टी के हैं मेरे पास भी हैं इन बॉक्स भी बहुत सारे मेसेज़िस मिले जैसी तारीके चुनावगी गोसित हुई या पिछले एक साथ से लगातार लोग कुछ ना कुछ सुजाव दे रहे हैं समाजवादी सिध्धांत लागू हो, भेदवाव खतम हो, जाते के अधार पर फैसले नहीं हो कानु बस्ता बेतर हो, डर्लमेंट में इंफ्रसेक्शर बेतर हो, सोशल स्कीम्स पहुंचें लोगों तक रोटी, कपड़ा, मकान जो बेसिक चीज़ हैं, कंसे कम वो लोगों को मिलें और समाज़ादी पार्टी प्रोग्रेसिव काम इसलिए करती है, आपके सामने एक्जेम्पल है, लखनू में आप देखिए, वर्ल्ल क्लास मेट्रो है कर नहीं है, उसी तरह की मेट्रो नॉइडा टु ग्रेटर नॉइडा है, वर्ल्ल क्लास है कर नहीं है, आप आगरा की व समाजवादी पार्टी ने जो गुम्टी को साफ करके दिखाया 900 मीटर जुड़ गए होती तो शेर में साफ गुम्टी बहती वर्णा पे काम शुरू कर दिया आपकी इंस्ट्यूशन बनाई बड़ी बड़ी चाहें आपके कैंसर इंस्ट्यूट बनी हो क्योंकि यहां के गरी सोस्ट्यूशन देना करें माताओं बेहनौ का उसकता है कि यहां समाजवादी पार्टी की लगातार कोशिस है कि प्रोग्रेसिप कामों डोलिमंट के की कामों लोग को जोडने का काम हम लोग जोड रहे हैं कभी नफरत की रादी नहीं करतें कभी किसी बात को ले भाती दिन तब आड़ी के देखिए हमारे मुख्यमंती जी कहते हैं जीन्स इनके ऐसे हैं याद है याद है अभी कुछ दिन पहले मुख्यमंती जी ने कहा कि हमारे जीन्स ऐसे हैं तो मैं तो चाहूँगा कि मुख्यमंती जी हमारा आपका दोनों का सेंपल ले लो जीन्स चे पुरानी पेंशन वाली सिर्ट मोर्चा से जोड़े 80,000 कर्मचारियों की निगाहें इस वार सभी राजनेतिक पार्टियों की घोशना पत्र पत्र पत्री की हुई हैं। की तरफ से उन्हीं केबल आजवाश्वन ही दिया गया है। भुकतना भी पड़ेगा और हम लोग कर्मचारी पूरा एक हो चुका है और हमें अपना अच्छा और बुरा देखना परिवार से ही तो हम इसको सरकार को इस पार सरकार हो चाहें कोई भी पार्टियों को दिखाने लिए त्यार हो चुके हैं। अच्छे समयुत्व मूर्चा के तत्वाधान में कई कारेकरम लगाए जा चुके हैं। एक ही बार कॉंगर्स को इस सीर पर जीत हासिल हुई है लेकिन इस बार जनता परिवर्टन की बात कर रही है। इनी सब मुद्दों को लेकर जनता के बीच जनता की राय जानी हमार समादाता सुरेंद धनीत्काने। क्या रही लोगों की राय आप भी सुनिया। सर मेरी नजर में तो विकास बिल्कुल जीरो है। सुन्ने अस्तर पे विकास हुआ है। सड़कों की जो इस्तिती थी वो जस्की तस्थ बनी हुई है। हमारे यहां पिछली कॉंग्रे सरकार ने माविद्याले खुलवाए। उसके लों का उच्छी कान करवाई है। ना वहां अध्यापक हैं। और उप तैसिलां खुलवाई। उप तैसिल में ना कोई अपड़ नय क्रियेट के गे। खाली लास्ट ताइम जो है कि सरकार ने जाते जाते। लास्ट तैम जो कि लॉलीपॉप सा सबको पकडा के गई। पड़ क्रियेट कर दिये भरतियां खोल दी। जीरो फीस पे भरतियां कोल दी लेकिन भरतियां नहीं होपाई आचार सहीता कि ठीक पहले भरतियां खोल दी एक लॉलीपॉप दे दिया अभी भी बेरोजगार है। तो विकास बिलकुर हमारे थराली हॉस्पिटल के लोकल बात करूं तो टोटल विधानसवा के एरिया नहीं है और कहते हैं कि ग्याराजार किलोमेटर अम्रस लग बना दी। पुछता चाहता हूं कि विकास का हुआ विकास तो बिलकुल नगर्ने है जीरो है। आप साहिच कांगरेट के समर्थ आप पहर रहे हैं कि विकास नगर्न हैं लेकर हम दूसरे अफ्कानी जिवासिं उनसे जान लेते हैं कि क्या आज बाके इन कारे काल में कितना विकास हुआ है पिछले 20 सालों राजे बने हुए या बरतमान जो ने बरतमान 5 साल हैं क्या विक किक्रांड हुए आप यहां पर देखे हैं थ्राली पैंकट स्थ मोटर रोड है थ्राली विक तवर सब्सक्तों पूराम पीदली 内 गणान जो चुका है तोच्पा है ध्यमौn में सब्सक्ते हो चुका है अगव में तरह द्युजॉस प्रते गाओं नहीं नहीं सडगय बननी है आपके बादेशाने शैनी के लिए वैतकी सब्षाय वाला है और भी बहुत कुछ हमारे होटल वाले भाईयों के लिए सरकार ने कोरुणा में काफिन साहता दी और शाथ से सित्र में पहले से बहतर काम हो रहा है शड़क की आपारहे में कि हमारी सरकार में तमाम करें के सब्सक्राइब पहुंचा है लेकिन आप पोठना चाहूंगा यहां के लोग लगातार करते आ रहे हैं लेकिन आज भी सोल्दुगुरी तब रोड है आज भी वह रोड की जो लोग मांग कर रहे हैं तराली से घाट की नंदर नगर की वह उस रोड पर क्या कारवाई हुए अब बहुत जल्दी उस पर हो जाएगा काम सुरू होने वाला है ति आप ता कहना है कि बहुत जल्दी घाट वाली मोटर मार्स में जल्दी का रहागा जागा जो विशालों का राजे बनी हुए हैं और जो पांच साल जो पिछले से कारगा कारेकाल रहा तो किस घंक आप अब आप देखेना बिकास जा कर रहे हैं तो भी हमारे चाहिए बिजेपी का ओख और चाहिए कंग्रेस के नेता करता हो निश्ची दिन पांच वर्सूं में एत्यासिक विकास की कारें चेत्र में बात करता हूं कि अध्य प्राथ में स्वास्ति के इंद्र फ्राली वरतमान उड्टर कारें हम लोगों की सद्सक्राइब लुदीस के मुख्यमुद्धा अल्ट्रासाउंड का था, अल्ट्रासाउंड में कुछी तकनिकी कारॉण से अल्ट्रासाउंड नहीं पहाँ जो जो क्हेत का भिस है है, आज और आपका महाविद्यालाई नाडवगण में खुल गया है, देवाल में खुल गया, तो एत्यासिक छेत्र इस छेत्र में काम होई। सर, मैं ये कहूंगा कि आदर्ड मगलाल जी भी इस छेत्र की जन्द सेवा करते हुए स्वर्ग सिधार हैं, तो मान्य मगलाल जी के नाम पर भी विद्याल महाविद्यालाई का नाम होना चीए, रही सईदों के संबान की बात आप करते हैं, तो असेड का राज के इंटर मेंट कॉलेज है, वो सहीद सदी संद के नाम से इस बार हो गया है, भी यदि कहीं होगा, तो सरकार उसे और भी पहल करेगी, तो अब ही जो यहां पर हमने लोगों से बात की थ्राली विदान सभाए के लोगों से बात की तिया पर लबो लोगा पुल मिला कर यह आया, कि भाजवा सबसे में खुचां तो यह आम इस बात की तुछ नहीं है, थीक है, जो कुछ कहती है, जो समर्थक है, वो अपने अपनी बात ड़ख रहे हैं, लेकिन जंता की जो पाता निखल का है कहें न कहीं। ś जंता कि इना किसको आपना प्रधिमघ्रत की जूंधत ति वह बनाती है है इनर रंतपि गया सवाल को सब्सक्राइब अहां हम आपने रहे हैं ने रहें। नियानिताल के यारपाटा शेत्र में ने गरपालिका परिशत के सभासद मनोश जगाती ने कहाए कि जोहां एक निर्मानकारे वरजित है वही दूसरी ओधरले से भारी भर कर मिर्मानकारे किया जा रहा है वही प्रशासन भी और संबनित विभाग भी अपनी आखे मूदे वैठा है उन्होंने कहा कि इस मामने के शिकायद जला प्रशासन से लेकर पधा अधिकर्ण तथा मुख्यमंती पोचल पर भी की गई पर कोई भी अधिकारी कर्मचारी ने इस निर्मानकारे को रुखवानी क पहल तक नहीं की है नैनी ताल के आयर पटा छेतर में काफी भारी भर कम निर्मानकारी चला है गिरिन पैड़ में जो पूर्ण रूप से मानिनी उचिन आज़े के आधिस नुसार पूर्ण रूप से इस पर रोख है उसके बावजुद भी चला है मेरे द्वारा जो है लगातार इसकी शिकायत जील प्रादी गर्ण और आपके वन विभाग को कर दी गया है परन्तु अभी तक इस पर कोई उचित करवाई नहीं की गया है नहीं इस निर्मानकों धोस्ति करने के लिए कोई उचित कदम उठा गया है रुद्प्याग में कोरोना के मामलों में लगातार बढ़ातरी हो रही है हर दिन 10 से 15 कोरोना के मामलों में सामनी आ रहे हैं जिसे लोगों में एक बार फिर से कोरोना को लेकर देहशक बन रही है वहीं कोरोना को लेकर लोगों में जागुकता की कमी भी दिख रही है मासक और सोशल डिस्टंसिंग के पती लोग सरजग नज़र नहीं आ रहे यही कारण है कि जिले में वर्तमान में कोरोना के मामलों में लगातार इजापा हो रहा है जिलादिकारी मनुक कोईल ने जिले वासियों से अपील करते वे कहा कि वर्तमान समर में कोविड-19 संक्रमर का नया वरियन्ट ओमिक्रोन बढ़ी तेजी के साथ फैल रहा है जिसके लिए सभी को सतर्क्ता और सापधानी बरतनी बीहद आविश्रक है सरकार गवारा जारी गाइडलाइन का पूरता फालन करते हुए अपनी एवम अपनों की सुरक्षा के लिए सभी को सोशल डिस्टेंसे, सैनिटाइडेशन तथा मास्क का परियोग करना बहुत जरूरी है सभी के सहयोग से ही कुरूना संक्रमर को आम जन्मानस में पैलने से रोका जा सकता है इसी के साथ मेरा सभी राजन्यतिक दलों से भी ये अनुरोध है और अपेक्षा है कि वरतमान में विधान सभा समाने निर्वाचन 2022 के प्रचार एवं परसार है दूरू भारत में वाचन आयद दौरा जारी कोविट-19 सक्रमर की गाइड लाइगी तुरू दिशामिक देशों के अनुसार ही कारवाई करें निताही सभास्षंद बोस चौक पर नगरपंचायद इनेशपर की तरफ से स्वच्छ सर्वेक्षन के अंतरगात आजारी कांबित मोस समनाय गया इस दोरा नगरपंचायद के वर से बीना मास्क को पहने गूम रहे लोगों को मास्क वित्रत किया गया नगरपंचायद इशासी अधिकारी सरोज गौतम ने कहा कि कोवेड-19 को ध्यान में रखते हुए बिना मास्क भूम रहे लोगों को मास्क वित्रत करते हुए लोगों को जागरुख किया गया मास्क वाटनी का उधिश्ट यही है कि ओमिक्रोन जो इसका नया वैरियंट आया है करोना का उससे जागरुख करने के लिए लोगों को हम मास्क भीटित कर रहे हैं इसके बाद हम लोगों चलानी कारवाई भी करेंगी ready ऑज को देशी की हमें जो स्वाच्छ सर्विक्षर की तहत हमें एक अपना चौराहे को डिजिटे वो बनानास्ट बनाने तो उसके कि तहट हमने कोई भी एक चुराहे को मतलब डीजिटल उसे सुच्छ बनाके बनाना था जो किया है उत्यप्रदेश विधास पच्छ राफ से पहले वीजयोपी के तमाम निता पाला बदल चुके हैं समय चर्चा है कि वीजयोपी साथ से रिता बगणा जोशी भी नाराज सर पहले हैं सबके भी शृता बगणा जोशी ने अपनी प्रतिक्रिया दी है उन्होंने कहा कि वेरा बेटा 12 साल से वीजयोपी में काम कर रहा है ऐसे में उसने टिकेट मांगा है यह उसका अधिकार भी है रिता बगणा जोशी ने बताया कि उनके बेटे ने लखनो केर्ण से टिकेट मिलता है तो मैं सांसत पस्ते स्टीफा देने के लिए तैयार हूँ ना ही मैं 2024 में लोकसभा चुनार लड़ूंगी उन्होंने कहा कि मैं ये पहली ही अलान कर चुकी हूँ प्रस्वारता में पार्टी प्रवप्ता सम्मित पात्र ने कहा कि दोणों दलू में रेज चल रहे है कि कौन कितना घणा परा सकता है सबह के परतियाशों के नाम नेते वी पात्रा ने आरूप लगाए कि सबह उन ताक्तों को टिकर दे रही है जिनके किलाब गंभीर मामने दर्ज है जुरान क्या कुछ कहा सम्मित पात्रा ने सुनी आफस में जिस प्रकार से एक competition और एक प्रतिसपरधा चल रही है कि who will promote more hatred for the Hindus हिंदूओं के खिलाफ ज्यादा घ्रणा कौन उगल सकता है और हिंदूओं के खिलाफ बोलने वालों को कौन सी पार्टी प्रस्रय दे सकती है कि इस प्रकार का विशय इस प्रकार का प्रतिसपरधा competition हम उत्तर प्रदेश में समाजवादी पाटी और कॉंग्रेस के बीच में देख रहे हैं कि कल आश्चर यह हुआ जब एक अपचारिक फॉर्मल प्रेस कॉंफरेंस में जिसमें कॉंग्रेस के अध्यक्ष उत्तर प्रदेश के अजय लल्लू जी मौजूद थे उनकी मौजूदगी में मौलाना तौकीर रज्जा खान जो की इतिहाद एं मिल्लत नामक पॉलिटिकल पार्टी को हेड करते हैं उन्होंने कॉंग्रेस पार्टी को अपना समर्थन घोशित किया और अभी भी हमने देखा कुछ मिन्टों पहले कॉंग्रेस पार्टी के अफिशल ट्विटर हैंडल ने प्रियंका वाडराजी के साथ मौलाना तौकीर रजा खान के तस्वीर को ट्वीट करते हुए लिखा है कि बीते दिनों आला हजरत आला हजरत बरेली शरीफ के मौलाना तौकीर रजा खान साहिब की कॉंग्रेस महासचीव श्रीमती प्रियंका वाडराजी से मुलाकात हुई और समर्थन देने की बात उन्होंने कही तो ये कॉंग्रेस पार्टी ने ओफिशिली ट्वीट भी किया है और तौकीर रजा खान के समर्थन के विशाय में कल प्रेस कॉंफरेंस भी देखा आज ये सवाल उतता है कि आखिर ये मौलाना तौकीर रजा खान साहिब कौन है याद करिए मीडिया ने चंद दिनों पहले मौलाना साहब के एक वीडियो को दिखाया था जिसमें सपच्ट रूप से मौलाना तौकीर रजा खान हिंदूओं के खिलाप जहर उगल रहे थे उत्तर प्रदेश में ऐसी बाते कह रहे थे जो कभी कहा नहीं जा सकता है मौलाना तौकीर रजा कान के रहे थे कि अगर कानून की विवस्था कहे जो यूत है मेरे जो जवान है अर्था जो मुसलिम जवान हैं उनके हातं में कानून की विवस्था आ जाये तो जो हिंदू लोग है ön को सोचना पड़ेगा हिंदुस्तान में रहने की जगह तक नहीं मिलेगी हिंदूों को अब सोचके देखिए किस प्रकार की ग्रणा की बात है ग्रणा की पराकाष्ठा है हाइट ऑफ हेट्रिड जिसमें इस पर्ष्ट रूप से एक मौलाना कह रहे हैं कि अगर हमने खुला चोड़ दिया आपने यूबकों को तो धर्म विशेश का नाम लेकर कह रहे हैं कि हिंदूों को हिंदूस्तान में रहने की जगए नहीं मिलेगी देश चोड़ के जाना पड़ेगा और तो और उसी लाइन में वो कहते हैं आगे कि हिंदूस्तान का नकसा बदल के रख देंगे हिंदूस्तान का नकसा बदलने वाले लोग जिन लोगों के मनसूबों में इस प्रकार की कार साधी है कि वो हिंदुस्तान के नक्सा को बदलना चाहते हैं कानून की विवस्था को पलटना चाहते हैं स्वभावी कुरूप से वैसे लोगों का समर्थन Congress Party लेती है यह कोई Congress Party के लिए भी शहीं नहीं it is not new that the Congress Party stands in alliance with such people who shower constant hatred against the Hindus and the philosophy of India याद करिये यही वो मौलाना तौकी रजाखान हैं जिनोंने CAA के समय कहा था हम तो अल्लावाले हैं याद करिये चंद दिनों पहले हमने देखा था करनाटक में जब चुना हुए थे तो SDPI जो कि एक political front है popular front of India PFI का उसके साथ Congress Party का घटबंधन था बंगाल में ठीक उसी प्रकार इंडियन Secular Front जो अब्बास सिदिकी हिंदुओं के खिलाफ जहर उगलते थे उनके पार्टी के साथ घटबंधन Congress Party ने बंगाल में किया था सुभाविक रूप से यह जो radical syndicate Congress Party का जो radical syndicate वो पूरे हिंदुस्तान के सामने आज exposed है the radical syndicate which is in fact furthered by the Congress Party stands exposed in front of India today और इसमें कोई Congress Party अके लिए नहीं इसमें प्रतिसपर्दा हो रहा है प्रतिसपर्दा अर्थात competition समाजवादी पार्टी के साथ है याद रखिए नाहीद हसन पे भारतिय जंता पार्टी ने अभी चंद दिनों पहले आवाज उठाई थी उसका नतीजा आपने देखा सत्यकी जीत हुई नाहीद हसन जो कि कहराना से समाजवादी पार्टी के candidate आज वो जेल में है वही नाहीद हसन जिसने हिंदूओं के खिलाब जहर उगला था और कहराना में पलायन के लिए जो जिम्मेदार थे वहीन आहीद हसन जिसने कहा था हिंदूओं की टिकट दिया था आज जेल के सलाखों के पीछे है रफीक अंसारी मेरट से रफीक अंसारी जिसको टिकट मिला है और किस प्रकार के केस उनके उपर लंबित है यह भी हम जानते हैं किस प्रकार की ग्रणा की बात वो करते हैं यह भी सर्वविडित है असलम चौधरी विधानसभा धौलाना दो समुदायों के बीच लगातार जहर उगलना दो समुदायों को किस प्रकार से दंगों में जोकना यही असलम चौधरी का काम रहा है उसे भी समाजवादी पार्टी ने प्रमोट किया है साहिद मंजूर की तोर से उनके खिलाव एक्प्रम। यहां जिसको टिकट दिया गया है के समाजवादी पार्टी द्वारा और जो सहरन पूर में ido द्वारा िन्सा का मास्टर मैंड और इसे के साथ फिलाल खबरों में इतना ही आप बने रहे नियूस वर्ल इंडिया के साथ